नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज। इस सीरीज की आज हम सत्रहवीं क्लास यहाँ पर कवर करेंगे। अगर आपने इस सीरीज की पिछली क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। जैसा आप जानते हैं, इस सीरीज में हम परीक्षा वाणी 2024 का जो पहला चैप्टर है, संक्षिप्त अवलोकन वाला चैप्टर, उसको इस तरह प्रश्नों के रूप में यहाँ पर कवर कर रहे हैं, जिससे आपकी पूरी परीक्षा वाणी का एक क्विक रिवीजन इस सीरीज के माध्यम से आप कर पाएं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कालिदास की जन्म स्थली माना जाता है। तो देखिए, कालिदास का जन्म स्थल ये माना जाता है कविल्टा को। कविल्टा आपके काली मठ के नजदीक है, रुद्रप्रयाग में पड़ता है। ठीक है, क्वेश्चन बनता है कालिदास का जन्म किस स्थान पर माना जाता है, तो आप कहेंगे कविल्टा, जो काली मठ के नजदीक है। अंगाली देवी को समर्पित अंगाली मठ कहाँ स्थित है? यह क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, सिंपल सा इतना क्वेश्चन आया था, राज्य में अंगाली मठ कहाँ पर है? अंगाली मठ आपका टिहरी गढ़वाल में पड़ता है। चंद्रबदनी देवी मंदिर किस पर्वत पर स्थित है? तो चंद्रबदनी मंदिर आपका टिहरी में है, चंद्रकूट पर्वत पर यह मंदिर बना हुआ है। ठीक है, एक और क्वेश्चन यहां पर याद करना, स्कंद पुराण में चंद्रबदनी मंदिर को भुवनेश्वरी पीठ कहा गया है। तो भुवनेश्वरी पीठ या चंद्रबदनी देवी मंदिर कहां पर हो जाएगा? टिहरी में हो जाएगा। ठीक है, इस मंदिर में पशु बलि को किसने समाप्त करवाया था? तो स्वामी मनमंथ ने करवाया था 1977 में। इस क्वेश्चन को भी आपने याद करना है। चंद्रबदनी मंदिर कहाँ है? टिहरी में है। नेक्स्ट है, सुरकुंडा देवी मंदिर कहाँ स्थित है? एक और फेमस मंदिर है टिहरी का, सुरकुंडा देवी मंदिर। राज्य का इकलौता सिद्धपीठ है जहां पर गंगा दशहरे पर मेले का आयोजन किया जाता है। कौन सा है? सुरकुंडा देवी मंदिर, जो टिहरी गढ़वाल में स्थित है। कुंजापुरी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो कुछ ये प्रमुख मंदिरों के नाम हमने देखे, चंद्रबदनी मंदिर, सुरकुंडा देवी मंदिर, साथ में कुंजापुरी देवी मंदिर भी याद कर लीजिए, ये आपके टिहरी में है, नरेंद्र नगर में स्थित है। टिहरी नरेश के नरेंद्र नगर के पास जंगल में स्थित महल को क्या कहा जाता है? तो टिहरी नरेश का नरेंद्र नगर के नजदीक जंगलों में एक महल बना हुआ है, जिसे अब आनंद स्पा के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी पेपर में बना हुआ है। नरेंद्र नगर की स्थापना कब करी गई थी? अगर आपको ये क्वेश्चन बन जाए, नरेंद्र नगर 1921 में बसाया गया था। इसे राजधानी कब बनाया गया टिहरी रियासत की? इसे टिहरी रियासत की राजधानी 1925 में बनाया गया था। दोनों ही समय राजा कौन है? नरेंद्र शाह हैं। ठीक है, नरेंद्र नगर का पुराना नाम क्या था? पहले इस स्थल को औड़ाथली के नाम से जाना जाता था।
कालिदास ने कर्ण आश्रम को क्या कहा है? तो कालिदास ने कर्ण आश्रम के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया? कालिदास ने कर्ण आश्रम को क्या कहा? ये कहा किसलय प्रदेश। क्वेश्चन आएगा, कर्ण आश्रम को किसलय प्रदेश किसने कहा? तब आप कहेंगे कालिदास ने कहा। कर्ण आश्रम किन पर्वतों के मध्य में स्थित है? काफी फेमस है कर्ण आश्रम। कालिदास ने यहीं पर अपनी शिक्षा को ग्रहण किया, यहीं पर इन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना करी थी। ठीक है, किस नाम से इन्होंने कर्ण आश्रम को कहा? किसलय प्रदेश। जो कर्ण आश्रम है यह हेमकूट और मणिकूट पर्वतों के मध्य में स्थित है, पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, कोटद्वार के नजदीक है। किस नदी के तट पर है? अगर ये क्वेश्चन आ जाए, इन पर्वतों के बीच में मालिनी नदी के तट पर स्थित है हमारा कर्ण आश्रम। ठीक है, वर्तमान में इसे चौकी घाट नाम से जाना जाता है, इसको भी याद करना। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध कमलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए, जो फेमस कमलेश्वर मंदिर है, पुत्रदाता मंदिर के रूप में यह मंदिर काफी ज्यादा फेमस है और यह आपके पौड़ी गढ़वाल में है, श्रीनगर में स्थित है। यहाँ पर माना जाता है कि भगवान श्री राम ने एक हजार कमल पुष्पों से भगवान शिव की पूजा करी थी और जब उनको लगा कि एक फूल कम है तो उन्होंने अपनी एक आंख को यहाँ पर अर्पित किया था, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा? कमलेश्वर मंदिर पड़ा। तो आपको पूछा जाएगा पुत्रदाता के रूप में कौन सा मंदिर फेमस है, तो भी आप कमलेश्वर मंदिर का नाम बताएंगे। और भगवान राम ने एक हजार कमल पुष्पों से कहां पर आराधना करी, तो भी आप कमलेश्वर मंदिर बताएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, शुंभ निशुंभ पर्वतों के पास स्थित शिव मंदिर कौन सा है? कल की क्लास में भी हमने देखा था, शुंभ निशुंभ पर्वतों के बीच में स्थित है हमारा नीलकंठ महादेव मंदिर। नीलकंठ महादेव मंदिर आपके पौड़ी गढ़वाल में है। और अगर क्वेश्चन आएगा नीलकंठ पर्वत ये कहाँ है, तो नीलकंठ पर्वत आपका चमोली में है, बद्रीनाथ के नजदीक है। और इसी नीलकंठ पर्वत को गढ़वाल क्वीन के नाम से जाना जाता है। तो नीलकंठ महादेव मंदिर पौड़ी और नीलकंठ पर्वत आपका चमोली। नेक्स्ट है, कालिका माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो कालिका माता मंदिर यह आपके पौड़ी गढ़वाल में है, बीरोखाल में पड़ता है। गुजरते दिन के साथ मूर्ति में बदलाव के लिए प्रसिद्ध धारी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? कौन सा मंदिर है जहां पर यह माना जाता है कि जैसे जैसे दिन गुजरता है मंदिर की जो प्रतिमा है, जो मूर्ति है, उसमें बदलाव होता है? ये माना जाता है धारी देवी मंदिर के बारे में और यह मंदिर आपके पौड़ी में है, श्रीनगर में स्थित है। ठीक है, प्रसिद्ध ज्वालपा देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो फेमस है ज्वालपा देवी मंदिर, ये आपके सतपुली के नजदीक है, पौड़ी गढ़वाल में पड़ता है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खिरसू कहाँ स्थित है? प्रदूषण मुक्त पर्यटन स्थल इसे माना गया है, पेपर में पूछा गया था, ये आपके पौड़ी में पड़ता है।
बागेश्वर किन पर्वतों के मध्य में बसा हुआ है? जो बागेश्वर है ये आपके भीलेश्वर और नीलेश्वर पर्वतों के बीच में स्थित है। बागेश्वर के पूर्व में स्थित है भीलेश्वर पर्वत और बागेश्वर के पश्चिम में स्थित है नीलेश्वर पर्वत। इन्हीं पूर्व और पश्चिम के बीच में स्थित है हमारा बागेश्वर। ठीक है, बागेश्वर का गठन कब किया गया था? जनपद के तौर पर इसका गठन उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया। नया जिला बनने से पहले बागेश्वर अल्मोड़ा की एक तहसील थी। ठीक है, बागेश्वर को उत्तर का वाराणसी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, शिव पार्वती विवाह स्थल के रूप में प्रसिद्ध है। तो कौन सा स्थल शिव पार्वती विवाह के स्थल के रूप में फेमस है? एक हमने कल के वीडियो में देखा था त्रिजुगी नारायण मंदिर, वहां पर माना जाता है कि वहां पर भी भगवान शिव और पार्वती माता का विवाह हुआ था भगवान विष्णु की उपस्थिति में। इनके विवाह स्थल के रूप में एक और जगह फेमस है, वो है आपका बैजनाथ। ठीक है, बैजनाथ आपके बागेश्वर में पड़ता है और यह भी भगवान शिव पार्वती विवाह के रूप में प्रसिद्ध है, विवाह स्थल के रूप में। ठीक है, नेक्स्ट है, प्रसिद्ध अनाशक्ति एवं लक्ष्मी आश्रम कहाँ स्थित है? तो अनाशक्ति आश्रम जहां पर महात्मा गांधी ने भगवत गीता पर टीका लिखी थी, और लक्ष्मी आश्रम जिसकी स्थापना महात्मा गांधी जी की जो शिष्य थी सरला बहन वो करती हैं, दोनों आपके कौसानी में स्थित हैं। बगवाल मेले का लिए प्रसिद्ध है, तो बगवाल मेले के लिए कौन सा स्थल प्रसिद्ध है? सही आंसर है आपका देवी धुरा। देवी धुरा में जो वराही देवी मंदिर है, वराही धाम जिसको कहा जाता है, वहां पर लगता है बगवाल मेला। बहुत इंपॉर्टेंट मेला है, इसे आपने याद करना है। दो तरीके से क्वेश्चन आता है, या तो क्वेश्चन आएगा वराही धाम या वाराही देवी मंदिर कहाँ है, तब आप कहेंगे देवी धुरा। और यहाँ पर एक फेमस मेला लगता है जिसका नाम है बगवाल मेला। किस अवसर पर यह मेला लगता है? तो रक्षाबंधन पर यह मेला लगता है और इस मेले को आषाढ़ी कौथिक के नाम से भी जाना जाता है। जो प्रसिद्ध शिकारी थे जिम कॉर्बेट, उनको लेकर एक सवाल आता है कि जिम कॉर्बेट ने अपनी किस पुस्तक में बगवाल मेले का उल्लेख किया है? तो बगवाल मेले का उल्लेख जिम कॉर्बेट ने मैन ईटर ऑफ कुमाऊं नामक पुस्तक में किया है। ठीक है, पत्थर युद्ध के लिए काफी ज्यादा ये प्रसिद्ध था। पूर्णागिरी शक्तिपीठ में मेला कब लगता है? ये क्वेश्चन पेपर में आया था। देखिए, जो पूर्णागिरी शक्तिपीठ है ये आपके चंपावत में स्थित है। पहले तो आपको इसके लोकेशन पता चल गई। यहां पर हर साल विशाल मेले का आयोजन होता है। किस अवसर पे? चैत्र नवरात्र पर होता है। ठीक है, पेपर में यही वाला क्वेश्चन बना था कि पूर्णागिरी शक्तिपीठ में मेला कब लगता है, ये लगता है चैत्र नवरात्र पे। ठीक है, कुमाऊं में केदारनाथ और बद्री भगवान के मंदिर कहां पर स्थित हैं? तो केदारनाथ धाम और बद्रीनाथ धाम जैसा आप जानते हैं गढ़वाल मंडल में पड़ते हैं। कुमाऊं में भी इनके मंदिर हैं और वो आपके द्वाराहाट में स्थित हैं।
कुमाऊं क्षेत्र का पहला नगर किसे माना जाता है? तो कुमाऊं का पहला नगर ये माना जाता है चंपावत को। शुरुआत में जो चंपावत के आसपास का इलाका था उसे ही काली कुमाऊं के नाम से जाना जाता था। चंद वंश जब स्थापित हुआ तो उसकी शुरुआती राजधानी भी चंपावत थी, ठीक है। तो कुमाऊं का पहला नगर किसको कहते हैं? चंपावत को कहते हैं। जनजातीय आस्था का केंद्र घटकू मंदिर कहाँ स्थित है? काफी फेमस मंदिर है घटकू देवता मंदिर, ये आपके चंपावत में पड़ता है। एक हतिया नौला कहाँ स्थित है? देखिए एक हतिया देवाल आपके पिथौरागढ़ में है, लेकिन ये एक हतिया नौला है ये आपके चंपावत में पड़ता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। किसने इसका निर्माण किया था? तो जगन्नाथ मिस्त्री और उनकी पुत्री कस्तूरी के द्वारा इसे बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है, चंपावत स्थित स्वामी विवेकानंद से संबंधित आश्रम कौन सा है? तो चंपावत में एक आश्रम है जिसे कहते हैं मायावती आश्रम, और यह आश्रम स्वामी विवेकानंद से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है, याद करेंगे। पाताल रुद्रेश्वर गुफा कहाँ स्थित है? फेमस गुफा है, एक थी पाताल भुवनेश्वर गुफा, वो पिथौरागढ़ में है। यह पाताल रुद्रेश्वर गुफा ये आपके चंपावत में स्थित है। द्रोण सागर व गिरी सरोवर कहाँ स्थित है? तो द्रोण सागर, गिरी सरोवर ये दोनों आपके काशीपुर में यानी उधम सिंह नगर में स्थित हैं। नेक्स्ट है हमारा चैती देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो चैती देवी मंदिर आपके काशीपुर में है और यहीं पर प्रसिद्ध चैती मेला भी लगता है। सियाल बुंगा का किला कहाँ स्थित है? तो सियाल बुंगा, बयाल बुंगा, राजबुंगा ये सारे किले आपके चंपावत में स्थित हैं। नीलगिरी किसका प्राचीन नाम है? तो हमने कुछ प्रमुख मंदिरों को देखा, कुछ प्रमुख पर्यटन स्थलों को देखा, अब कुछ आपके उपनाम, प्राचीन नाम, पौराणिक नाम हैं, उनको देखते हैं। जो नीलगिरी है यह आपके बागेश्वर का प्राचीन नाम है। बागेश्वर को बागनाथ, व्याघ्रेश्वर, उत्तर का वाराणसी, गोल्डन वैली और नीलगिरी इन सब नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट है, लैंसडाउन का प्राचीन नाम क्या था? तो देखिए लैंसडाउन का जो प्राचीन नाम था वो कालो का डांडा था। कालो डांडा नाम से इसे जाना जाता था। अठारह सौ सत्तासी में गढ़वाल राइफल्स यहाँ पर आती है और 1890 में कालो डांडा का नाम बदलकर लैंसडाउन हो जाता है। छोटा कश्मीर किसका उपनाम है? तो छोटा कश्मीर ये कहा जाता है पिथौरागढ़ को। इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ चुका है। अर्ध कैलाश प्राचीन नाम किसका है? तो अर्ध कैलाश ये कहा जाता है पिथौरागढ़ के छिपलाकोट पर्वत को। आदि या छोटा कैलाश किसका प्राचीन नाम है? तो आदि कैलाश या छोटा कैलाश इस नाम से ओम पर्वत को जाना जाता है। ओम पर्वत भी आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। गढ़वाल का द्वार किसका उपनाम है? तो गढ़वाल का द्वार पूछे या गढ़वाल का प्रवेश द्वार पूछे, इस नाम से कोट द्वार को जाना जाता है। कोट द्वार जैसा आप जानते हैं पौड़ी गढ़वाल में पड़ता है और यह खो नदी के तट पर बसा हुआ है, ठीक है। इसे ही गढ़वाल का द्वार या गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहते हैं।
नेक्स्ट है, उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या है? देखिए, उत्तरकाशी का प्राचीन नाम बाड़ाहाट है और उत्तरकाशी का पौराणिक नाम अगर पूछेगा तो वो आपका सौम्या काशी हो जाएगा। पर्यटकों की नगरी किसे कहा जाता है? पर्यटकों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है रानी खेत। कौसानी का प्राचीन नाम क्या था? तो देखिए, कौसानी का जो प्राचीन नाम है, कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था महात्मा गांधी ने, ये कौसानी का उपनाम है। कौसानी का जो प्राचीन नाम है वो है बल्ला। ये इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जा सकता है। उत्तराखंड का मिनी स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो देखिए, भारत का स्विट्जरलैंड कौसानी को किसने कहा? महात्मा गांधी ने कहा। लेकिन अगर पूछेगा उत्तराखंड का मिनी स्विट्जरलैंड किसको कहते हैं? मिनी स्विट्जरलैंड चोपता को कहते हैं, जो रुद्रप्रयाग में पड़ता है। ठीक है, उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड हर्षिल को कहते हैं, मिनी स्विट्जरलैंड चोपता को कहते हैं और भारत का स्विट्जरलैंड वो कहा जाता है कौसानी को। किसने कहा? महात्मा गांधी ने कहा। उत्तर का गया प्राचीन नाम है, तो उत्तर का गया किसका प्राचीन नाम है? कोटी प्रयाग, जो रुद्रप्रयाग है इसे उत्तर का गया कहा जाता है। पुनाड़ किसका प्राचीन नाम है? जैसे बलना किसका नाम था? कौसानी का। उसी प्रकार रुद्रप्रयाग का प्राचीन नाम पुनाड़ था। रुद्रप्रयाग को पहले पुनाड़ नाम से जाना जाता था। रुद्रप्रयाग को महाभारत में क्या कहा गया है? महाभारत में इसे रुद्रावृत कहा गया है। चंपावत के प्राचीन नाम क्या हैं? तो काली कुमाऊं तो सिंपल सा नाम है, ऊपर हमने देख भी लिया था, कुमाऊं का पहला नगर इसको कहते हैं। चंपावत का जो प्राचीन प्रमुख नाम है वो कुमू था। ठीक है, मंदिरों की नगरी किसका उपनाम है? तो मंदिरों की नगरी यह उपनाम है द्वारा हाट का। मीठी मूलियों का क्षेत्र व हिमालय की द्वारिका, इन उपनामों से कौन जानी जाता है? ये जाना जाता है द्वाराहाट को। ठीक है, द्वाराहाट को मंदिरों की नगरी भी कहते हैं, मीठी मूलियों का क्षेत्र भी कहते हैं और हिमालय की द्वारिका भी इसे कहते हैं। मैनचेस्टर ऑफ हिल्स किसका उपनाम है? तो मैनचेस्टर ऑफ हिल्स ये काशीपुर को कहा जाता है। काशीपुर का प्राचीन नाम क्या है? काशीपुर का प्राचीन नाम है गौविषाण। बहुत बार ये पेपर में आया है कि गौविषाण किसका प्राचीन नाम है, आप कहेंगे काशीपुर का। कुमाऊं का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? तो कुमाऊं का अन्न भंडार ये कहते हैं नानक मत्ता को। और नानक मत्ता का प्राचीन नाम क्या है? बख्शी। इसके अलावा नानक मत्ता का प्राचीन नाम तपेड़ा भी है। ठीक है, अगला, बाल मिठाई का घर किसका उपनाम है? तो बाल मिठाई के लिए प्रसिद्ध है हमारा अल्मोड़ा। सही आंसर क्या हो जाएगा? बाल मिठाई का घर अल्मोड़ा को कहा जाता है।
कालसी का प्राचीन नाम क्या है? तो कालसी को कालकूट के नाम से जाना जाता था। कालसी से ही सम्राट अशोक का शिलालेख मिला है और उसी शिलालेख से हमें पता चला है कि जो कुणिंद शासक थे वो मौर्यों के अधीन थे। कालसी का प्राचीन नाम क्या हो जाएगा? कालकूट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक चक्रा किसका प्राचीन नाम है? तो एक चक्रा ये कहा जाता है चक्राता को। चक्राता का प्राचीन नाम था एक चक्रा। ठीक है, नेक्स्ट है, ऋषिकेश का प्राचीन नाम क्या है? तो ऋषिकेश का प्राचीन नाम आपका कुब्जा मृग है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, कुब्जा मृग किसका प्राचीन नाम है, तब आप कहेंगे ऋषिकेश का। इसको भी आपने ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने कुछ प्रमुख मंदिरों के बारे में बात करी, कुछ प्रमुख पर्यटन स्थलों की बात करी और फिर हमने प्राचीन नाम, उपनाम इनको यहाँ पर कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.